प्रतिक दिन किसी ना किसी ग्रह का अतिपात स्थित्पत होता है शनीवार का दिन शनी ग्रह के अधीन है शनी के डिया या साड़े साती से बचना चाहते हैं तो अपने कर्म सुधारे इससे आपको कोई विविशेश उपाय नहीं करने पड़ेंगे शनी के प्रकोप से सदा के लिए बचे रहेंगे शनीदेव एक मात्र ऐसे देव हैं जो केवल शुप कर्मों से प्रसन होते हैं अच्छे कारे को सिद्ध करने में साहिता करते हैं शनीवार को कुछ खास संकेश बताते हैं कि आप पर हैं शनी किरपा इस मौके को हास से ना जान करें जो व्यक्ति ऐसा करता है उसे शनी के प्रकौप का भजन होना पड़ता है सुभा मुख के द्वार खोलते ही सामने यदि सपाई करमचारी दिख जाए अत्वा मांग में भी मिल जाए तो इसे अपना भागी समझे उसे काला कपड़ा जूता छत्री या कुछ रुपे विशेश कृपा रखते हैं जो लोग उन्हें कस्की देते हैं शनीदेव कड़े से कड़ा डंद देते हैं मजदूरों को उसकी मजदोरी काम करवा कसा धी दे उनका हक रखने वाले पर शनी अपनी कुरुरदृस्टी बरसाते हैं बदाने कि मानता है कि काला कुता शनी काला कुता आ जाए अथ्वा गर से निकलने पर काला कुता दिख जाए तो यह शनी कृपा का संकेत है उसे रोटी के उपर तेल चुपर कर खिलाए जरूर यह बात तो आपको पता होगी कि व्यक्ति का चरित्र उसकी राशी को देखकर भी पता लगाए जा सकता है क्योंकि व् लोग्षम के बलवूते बहुती कम उम्र में ही गारी मंगला धन संपत्ति पा लेते हैं तो चलिए आपको पताते हैं कहीं आपकी राशी भी तो इनमें शामिल नहीं है विश्चिक राशी आपको बता दें कि इस राशी के जातक बहुत जादा किसमत वाले होते हैं आपको विश्चिक राशी के लोग अपने भैवार से बहुत लोग को बस में कर लेते हैं यह कटिन परिश्चम करने में विश्वास रखते हैं विश्चिक राशी इस राशी के लोगों पर किसमत हमेशा महरवान रहती है विश्चिक राशी के लोग दिखने में भी बहुत जादा खूबसूरत होते हैं और इस लग के जिनकी भी शादी होती है वो हमेशा सुखी जीवन वेदीद करते हैं माता लक्षमी की कि इन पर सदेव बनी रहती है अपनी मेहनत की दम पर ये सब कुछ हासिल करने का दम रखते हैं सिंग राशी सिंग राशी के लोग उच्चि वेक्तिवत के होते हैं लेकिन लोगों पर हमेशा किसमत महरबान रहती है ये कहना बेलकुल भी गलत नहीं होगा कि इस राशी के लोग किसमत के धनी होते हैं ये लोग जिस भी जगा रहते हैं वहां नेता बन कर ही रहते हैं करक राशी के लोग प्यार और करियर के मामले में बहुत ही जादा किसमत वाले होते हैं ये प्यार और करियर दोनों को ही एक साथ लेकर चलते हैं इस राशी के लोग घ्रह में नयाई दीश की उपलब्दी प्राप्त है शनी नवग्रह में तास को भी पद्वी प्राप्त है आपको पता दें कि ग्रह की चाल बनलने से अलग अलग राशी पर अलग असर पड़ता है इस बनलाव से शनी एक साथ कहीं राशियों में प्रवेश कर रहे हैं उनका आप अच्छा समय शुरू हो जाएगा नेक्स नाइस पीचल की रिपोर्ट